नमस्कार। देखिए, हम बीच बीच में आपको आसनों के बारे में भी कुछ जानकारियाँ देते हैं और आसन भी वो जो ट्रेडिशनल होते हैं लेकिन उनको नए सिरे से हम उसमें क्या मॉडिफाई कर सकते हैं, ये थोड़ा सा विचार करके हम लोग तैयार करने की कोशिश करते हैं। आप नाम पे मत जाइएगा, कोई विशेष ऐसा नाम कोई ऊपर नीचे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप उसके मूल उसके पोस्चर पे जाइएगा, वो पोस्चर आपका सही होना चाहिए। तो आज जिस आसन के बारे में हम बात करते हैं वो है शशकासन। शशकासन यानी खरगोश जो होता है, खरगोश जैसा आसन, यानी खरगोश की के गुण लेने वाला आसन। आप खरगोश का आप देखिएगा कि कैसा सौम्य सा होता है, एकदम सौम्यता का भाव होता है, उसकी जो फुर्ती है वो बड़ी शानदार होती है, स्पीड बहुत अच्छी होती है। तो इसका मतलब है अगर इसको अपनाते हैं तो हमारी स्पीड में फ़ायदा होगा। जिसके शरीर में वायु बढ़ जाती है, जिसके शरीर में स्थूलता आ जाती है, उसकी स्पीड खत्म है। तो इसका मतलब है कि स्थूलता कम होगी और स्पीड बढ़ेगी। ऐसे आसनों की हम आज बात करेंगे। दूसरा, मन को शांत करने वाला बहुत शानदार गजब आसन है, मन को शांत करेगा। तीसरा, हमारे पेट से संबंधित, पेंक्रियाज से संबंधित, और इसमें विवेकानंद योग संस्थान जो बेंगलोर से है जो संस्थान, और बहुत बड़ा अच्छा संस्थान है, उन्होंने भी इस आसन को डायबिटीज़ का जो एक ग्रुप उन्होंने बनाया, उस डायबिटीज़ के पैकेज में इसको डाला हुआ है। ये बहुत अच्छा आसन, मैं जहाँ भी स्टडी करता हूँ कोई अच्छी चीज़ मिलती है तो उसको आप तक पहुँचाने का प्रयास करता हूँ। मैं तो एक आपके लिए ये मानिए पोस्टमैन टाइप आपको कुछ चीज़ें आपको पहुँचाने का प्रयास करता हूँ। ये शशकासन वैसे तो देखिए सिंपल रूप से तो हम ऐसे पाँवों को आपस में टच करके मिला के, ऐसे मिला के और श्वासों को भरते हुए हाथ को ऊपर लेकर जाते हैं और हाथों को आगे ले जाकर, थोड़ा मैं टेढ़ा हो जाता हूँ, श्वास भर के हाथ ऊपर और श्वास छोड़ते हुए आगे ले जाकर और पूरा एकदम से डाउन, इस तरीके से ये हम शशकासन करते हैं। इसमें तो हाथ पूरा आगे खींचेंगे और शरीर को पूरा जमीन पर लगाने का प्रयास करेंगे। गर्दन जो है वो झुकी रहेगी और हमारी सिर जो मस्तक है वो ज़मीन पर लगेगा। अब इसमें जिनको बहुत ज़्यादा सर्वाइकल का पेन है, उनको गर्दन आगे रखने में प्रॉब्लम है, तो वो यहाँ पर एक पिलो रख सकते हैं, तकिया रख सकते हैं। उस तकिए पर सिर होगा तो इतना उनके सर्वाइकल पे इफेक्ट नहीं आएगा, और जिनको कोई सर्वाइकल की प्रॉब्लम नहीं है वो ऐसा कर सकते हैं। बस ध्यान ये रखना कि जिनको हाई बीपी और हार्ट के पेशेंट हैं उनको ज़्यादा स्टे नहीं करना चाहिए, आगे झुकना नहीं चाहिए, सिर के ऊपर पूरा ब्लड का सर्कुलेशन यहाँ पर नहीं आना चाहिए, तो वो थोड़ा सा ध्यान रखना है। बाकी जो अगर अगर हार्ट की प्रॉब्लम है या जो हाई बीपी है उनको यहाँ इस जगह एक पिलो रख लीजिए, इतना ऊंचा रखिए, गर्दन जो है वो हमारे शरीर के लेवल से नीचे नहीं जानी है, सिर जो है नीचे नहीं झुकना चाहिए। बहुत ज़्यादा गंभीर समस्या है तो हमें इन बातों का ध्यान रखना है। बाकी सिंपल है। हाँ, कमर दर्द जिनको बहुत ज़्यादा हो, कमर दर्द देखिए, कमर दर्द अलग चीज़ है, स्लिप डिस्क अलग चीज़ है। अगर स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम है तो फिर उनको ये आसन से बचना चाहिए, नहीं करना चाहिए। अब ये तो एक सिंपल मैंने आपको बताया, इसी का एक आगे का रूप जो है वो बड़ा शानदार है। इसका इफेक्ट जो है बहुत अच्छा इफेक्ट देखने में आया है। ये इस तरीके से ऐसे आसन है, यानी दोनों पैरों को हमने खोल लिया। देखिए इसकी इसका अच्छा बहुत लगेगा आपको, यानी जिसको एक अजीब सा भाव है, टेंशन सी जिसको रहती हो, एक ऐसे लगता है शरीर में इरिटेशन सा हो, एक यहाँ इस एरिया में आपको बड़ी स्थूलता लगती है, जैसे थाइज में, हिप्स में, कमर पे, पेट में, आपको इस एरिया में ऐसा लगता है भारीपन सा बहुत ज़्यादा हो रहा हो, या दिमागी भारीपन, सिर में आपको लगता है ब्लड का सर्कुलेशन ऐसा है कि चल नहीं रहा, एक शरीर में खिंचाव सा रहता है, एनर्जी देने वाला बहुत शानदार ये आसन शशकासन। और इसको आजकल फ्रोग पोस्चर में भी लेने लगे हैं। फ्रोग यानी जो मेंढक होता है, तो ये लगभग आप मानिए कि शशकासन यानी खरगोश और मेंढक के बीच का सा एक पोस्चर है। तो इस पोस्चर को दोनों पैरों को आप खोल लीजिए। मैं फिर आपको कहता हूँ, नाम के चक्कर में नहीं, पोस्चर के चक्कर में देखिए आप पोस्चर कैसा रहना चाहिए। दोनों एड़ियां बाहर की ओर होंगी, पंजे आपस में मिले हुए होंगे, यानी अंगूठे आपस में मिले होंगे, एड़ियां बाहर, दोनों पैरों के बीच में जगह नहीं होनी चाहिए। हाँ, नए जो व्यक्ति होंगे उनसे इतना नीचे नहीं बैठा जाएगा, शायद ऐसे ऐसे उठे रह सकते हैं वो, कोई बात नहीं, धीरे धीरे प्रैक्टिस करिएगा, हो जाएगा। वज्रासन में बैठे, ऐसे वज्रासन में बैठे और बैठकर धीरे धीरे इन पैरों को खोलना। अब जहां तक आप पैरों को खोल सके वहां तक इन पैरों को खोल लीजिए, ऐसे खुल गया। ये हमारा शशकासन का पहला रूप या फ्रॉग पोस्चर का पहला रूप। दोनों पैरों को हमने खोल लिया। इसका इफेक्ट कहाँ कहाँ आएगा वो मैं आपको जब लेटूंगा तब आपको बताता हूँ। इसका इफेक्ट आएगा, देखिए, श्वास भरा, हाथ ऊपर हो गया, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर झुकना। देखिए आप आराम से जाइए, कोई ज्यादा तकलीफ नहीं देना है शरीर को, ऐसे जाइए, ऐसे ऐसे गए। अब यहाँ करना क्या है, आप शरीर के उस हिस्से को जो नाभि है ना आपकी, उस नाभि को जमीन पे टच करने की कोशिश करें, नाभि को। अब यहाँ पर ठुड्डी जो है वो जमीन पे टच होगी, गर्दन सामने ऐसे, नजरें जो है वो सामने रहेगी और इस तरीके से ठुड्डी को जो है वो जमीन पे लगाइए और पूरे शरीर को ढीला छोड़ दीजिए, एकदम ढीला, एकदम जमीन की ओर ढीला छोड़ते हुए शरीर को एकदम फ्री कर दीजिए।
बहुत शानदार एनर्जी जो है वो बढ़ाने वाला होगा। आपको एक आराम सा महसूस होगा। कहाँ? थाइज में, हिप्स में, घुटने में, कमर में, पेट में, और पेट के आसपास के जो मसल्स हैं उनमें ब्लड का सर्कुलेशन बहुत शानदार बढ़ेगा। अब ये आसन किन के लिए फ़ायदेमंद है ये मैं आपको बताऊंगा। आप इसको करें, मेरे साथ ही कर लें, भले एक मिनट दो मिनट आप करके देखें इसको। एक दो मिनट तक यहाँ पर लेटे रहें, बहुत अच्छा सुकून इसको करने से महसूस होता है। ऐसा मन करता है कि इसी में लेटे रहे, ऐसे ही बैठे रहे। अब ये क्या करेगा, आराम से हाथों को ऐसे लेते हुए, कोई ज़्यादा हमें देखिए बहुत ज़्यादा ऐसे युवा की तरह नहीं करना, कोई बच्चों की तरह ओहो साहब हम तो ऐसे ही सीधा जाएंगे और सीधा ऐसे खड़े हो जाएंगे, ऐसा नहीं करना। एकदम रिलैक्स, हमें कोई शरीर को ज़्यादा तकलीफ नहीं देना। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना कि पोस्चर में जाएं तब एकदम परफेक्टली होना चाहिए। वो पोस्चर कोशिश करें, हो सकता है शुरू शुरू में नहीं होगा, कोई बात नहीं, तो अधिकतम जितना जा सके जितना कर सके करना है। अब इसका फ़ायदा आप देखेंगे, इसको करके जब आप उठेंगे ना तो आप, आप देखना कहाँ कहाँ आपको इस तरीके से एक ब्लड का सर्कुलेशन चलता हुआ महसूस होगा। कहाँ कहाँ, एक तो आपका ये पेट, इसमें आपको ऐसे लगेगा जैसे कोई आंतों को जगह मिली है, पहली चीज़। दूसरा लीवर, इसको पूरा खिंचाव मिला, लीवर ऐसे रहता है, ऐसे हो गया तो पेंक्रियाज को बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा, पेंक्रियाज हमारी खुलेगी। जो पेंक्रियाज है उसकी जो गतिशीलता है वो इससे प्रभावित होगी, आपको एक अच्छा सा फील होगा। तीसरी चीज़, जो माताओं बहनों को पीसीओडी की पेट की समस्याएं, जो हार्मोनल प्रॉब्लम, पेट की ओवरी की समस्याएं हैं, उनमें ये आपको बहुत अच्छा स्ट्रेच देगा और ब्लड का सर्कुलेशन आपका बढ़ाएगा। ये तीसरी चीज़। चौथी, आप जब झुके तो दोनों पैर खुले तो आपके हिप्स थाइज के फैट पर भी इसका बहुत पॉजिटिव रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। आप जो और कर रहे हैं वो सब कुछ करिए, ये एक आसन को बीच में घुसा लीजिए। जो बैठ के करने वाले आसन होते हैं वज्रासन के टाइम में, उस टाइम में आप उष्ट्रासन के तुरंत बाद इसको कर सकते हैं। और फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको अच्छा लगा, अब इसके साथ अच्छा कहाँ लगेगा, कंधे पर। जिनको कंधे से संबंधित समस्याएं हैं, हाथ में दर्द रहता है, सुन्न रहती है, उनके लिए ये हाथ को पूरा खींचना लेटकर ये पूरे ब्लड के सर्कुलेशन को बढ़ाएगा। इससे आगे गर्दन से संबंधित जिनको सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, उसमें भी आपको एक रिलीफ महसूस होगा। हाँ, किसी भी चीज़ को जो मैं बता रहा हूँ, किसी दर्द को अगर आपको करने से दर्द बढ़ जाता है, एक या दो दिन लगातार करने से लगातार दर्द बढ़ रहा है, तो उस पोस्चर को छोड़ दीजिए आप।
कई बार ऐसा होता है कि हम लोग जब करते हैं तो उसमें हमारा पोस्चर सही नहीं बैठ पाता। हर व्यक्ति का शरीर का पोस्चर कुछ कुछ अलग होता है, कुछ डिफरेंट होता है। हो सकता है उसको वो बढ़ जाए तो वो छोड़ दीजिए, उसके साथ जिद नहीं करना, शरीर के साथ ज़बरदस्ती नहीं करना, ये ध्यान रखना है। इसके बाद जब हम हाथ को आगे फैलाते हैं तो फेफड़े यानी लंग्स की कैपेसिटी बढ़ती है, लंग्स बढ़ता है, तो ब्लड का सर्कुलेशन हमारे हार्ट के ऊपर बढ़ेगा, हमारे लंग्स की ऑक्सीजन की लेने की मात्रा बढ़ेगी। एक ही पोस्चर, फ्रॉग पोस्चर, बहुत शानदार रिलीफ देने वाला, बहुत आनंद देने वाला, और आपके पिंडलियों में ब्लड का सर्कुलेशन, जिनके वायु भरी रहती है पिंडलियों में, उनकी वायु भी इससे डिस्चार्ज होगी, आपका पैर भी खाली सा महसूस होगा, और ये पूरा तनाव खिंचाव जो है, हमारी जो रीढ़ की हड्डी के दोनों ओर जो मसल्स हैं वो बड़ी स्टफ हो जाती हैं, और उस स्टफनेस को ये बहुत कंट्रोल करने वाला आसन है। इसको क्या कहा? शशकासन या फिर फ्रॉग पोस्चर, फ्रॉग यानी मेंढक, वो पोस्चर हमारा बनता है। एक बार और देख लीजिए, दोनों पैरों को फिर देखिए जितनी अधिकतम मात्रा में खोल सके। एक बार करेंगे ना, सेकंड टाइम में आपको और खुल जाएगा पैर। इसको जितना अधिकतम खोल सके उतना खोल लिया, श्वास भरे, हाथ ऊपर, श्वास छोड़े, नीचे जाइए, आराम से जाइए। कोई मैं आपको वैसा नहीं कहूंगा कि हाँ साहब एकदम सीधा हाथ ही रखिए, एकदम धीरे धीरे जाइए, धीरे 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 धीरे, और नाभि को जमीन पर लगाने का प्रयास करें। ऐसे खींचो, शरीर को ढीला छोड़ दीजिए। जितना शरीर ढीला छोड़ते हुए जमीन पर लेकर जाएंगे उतना उसका लाभ हमारे बढ़ता जाएगा। ठुड्डी को सामने, अब यहां करेंगे तो सर्वाइकल में भी आपको इतना तकलीफ नहीं पैदा होगा, फिर भी अगर होता है तो मत करिएगा। ये हाथों को फ्रोजन शोल्डर में भी आपको बड़ा रिलीफ देने वाला होगा, क्योंकि ये हड्डियों को पूरा खोल देता है। आगे से फ्रोजन शोल्डर होता है, आगे से हड्डियां भिड़ती है, तब ऐसे खोला, श्वास लेते रहे, छोड़ते रहे, रिलैक्स करना है, मतलब यहाँ पर आपको रोक के नहीं रखना, रिलैक्स करना है, श्वास लेते रहे, छोड़ते रहे। शरीर का ज्यादा से ज्यादा हिस्सा जमीन पर भिड़ाने की कोशिश करें। धरती हमारी माता है और जब माता की गोद में हम सोएं तो पूरे शरीर को ढीला छोड़ दीजिए उसी के आगोश में कि भाई माता जो है वो बच्चे को सहला रही है, ऐसा आपको महसूस होगा और आपको इतनी शांति की अनुभूति होगी, क्योंकि जो बच्चा होता है ना वो भी इसी पोस्चर में सोता है, उसको भी बहुत अच्छा लगता है इस पोस्चर में सोना। तो आप देखना इस, इस पोस्चर में सोकर बैठकर करके आपको बहुत रिलीफ, बहुत सुकून लगेगा और एक, एक शांति का सा भाव, मैं बता नहीं पा रहा आपको कि कितना अच्छा लगता है इस आसन को करके। सिंपल सा आसन है, कोई ज़्यादा खिंचाव नहीं है, सिंपल सा कोई भी व्यक्ति, आम आदमी कर लेगा।
सबसे अच्छी बात है कि पाँवों के बीच की जो नसें सिवनी नाड़ियाँ हैं हमारी, ये नाड़ी जो है ये खिंचती है और मूत्र संबंधी विकारों में इसका लाभ जो है वो देखने को आया है। दूसरा, जिनको पुरुषों को जो हमारी सेक्स से संबंधी जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें भी इसको जो है हम मान सकते हैं कि वहाँ भी ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा तो हमारा उस बॉडी के हिस्से को भी हम मजबूत कर पाएंगे। बहुत सारे और भी लाभ हैं, आप करेंगे तब पता चलेगा। और कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा। हमारा जो वेबसाइट है Dr.Manojyogacharya डॉट कॉम, आप उस पर भी अपनी क्वेरीज, अपनी बातें लिख कर भेज सकते हैं। साथ में आ, मैंने आज तक देखिए कभी भी किसी से मैंने आ, सब्सक्राइब के लिए कभी नहीं कहा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लेकिन मैंने ये देखा है कि देखते बहुत ज़्यादा लोग हैं, लेकिन सब्सक्रिप्शन जो है वो लगभग 25 से 30 परसेंट लोगों का है। तो आप जो भी वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि मेरे जो वीडियो देखने वाले लोग हैं वो ज़्यादातर 40 से ऊपर के हैं, तो उनको पता नहीं होता कि हमें क्या करना है। तो जो नीचे जो एक बटन दिया हुआ है लाल रंग का, उसको आप दबाएंगे, सब्सक्राइब लिखा होगा, फिर एक बेल बटन होगा, बेल आइकन, घंटी होगी, उस घंटी को आप दबा दीजिएगा, जिससे वो जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा, क्योंकि मेरे पास इतने फ़ोन कॉल आ जाते हैं कि आप अपने वीडियो हमें भेजिए भेजिए, अरे भेजने की ज़रूरत ही नहीं है, आप जुड़े रहेंगे तो आपके पास ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो आप उस बेल आइकन को दबा के रखिए, आपके पास जैसे ही मैं कोई वीडियो डालता हूं आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। और मैं कोशिश करता हूं रोज़ एक वीडियो आप तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करता हूं। आप जुड़े रहिएगा, अपना प्रेम और स्नेह आप बना के रखिएगा। आपके लिए हम बस अब सेंटर की प्रोसेस में हैं और कुछ समय बाद मेरे पास बहुत सारे बाहर से फ़ोन आते हैं, आना चाहते हैं, मैं भी चाहता हूं आपसे मिलकर बातचीत करना, लेकिन जैसे ही सेंटर तैयार होगा मैं आपको ज़रूर इनवाइट करूंगा। आप सभी ऐसे ही जुड़े रहें, प्रेम बनाए रखें। अब मेरे साथी नरेश जी शर्मा के साथ मुझे Dr.Manoj Yogacharya को दीजिए इजाज़त। Trinetra TV के लिए नमस्कार।